हलो, नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त, मैं आपका गाइड, मैं आपका मेंटर, रोनिच चोरसिया, साथियो एक नए वीडियो और एक नए ओफिसियल अपडेट के साथ आपके सामने आ रहे हैं, जी हाँ साथियो आपको ये हमारे बैग्राउंड में सो हो रहा है, हम 36 ग साथियो, एक एक करके हम इस बूक के बारे में हम आपको यहाँ पर information share करने वाले हैं, सबसे तो पहले आप देख लिजे, अगर भाग की हम बात करते हैं, पार्ट की बात करते हैं, तो यह बूक का कौन सा पार्ट है साथियो, तो यह बूक का जो पार्ट है, इसका नाम दिय गया है 39A इसका नाम दिया गया है आप यहाँ पर publication house का नाम देख लीजिए कि यह law success and विधी भारती publication के द्वारा इसको बनाया जाता है तो आपने यह भी यहाँ पर observe कर लिया अब आगे चलते चलिए और देखते चलिए यह किसके accordance में साथ ही हो तो यह जो किताब आपको बन आई गई हैं Hindi as well as English सबसे पहले मैं आपके सामने English का बुक दिखाना चाहता हूं hard copy में मैं आपके सामने English का बुक रख रहा हूं जी हां साथियो यही बुक है और इसी बुक के बारे में हम यहाँ पर detail analysis करने वाले हैं कि इस बुक के अंतरगत कौन-कौन सा material आपके लिए provide क किया गया है इनी सभी materials के बारे में हम एक एक करके यहाँ पर बात करने वाले हैं कि क्या-क्या इसके syllabus के अंतरगत आता है तो साथियो अब आप start हो जाईए और देखते रहिए यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रहा होगा minor act and local law की बात करते हैं किसकी हम बात कर रहे है दोस्तों तो हम बात जो कर रहे हैं वो minor law की बात कर रहे हैं किसकी बात कर रहे है minor law की बात कर रहे हैं और साथि साथ जो बात कर रहे हैं हम local law की बात कर रहे हैं अब इस किताब के अंतरगत आपको क्या-क्या देखने के लिए मिलेगा अब हम इन सभी चीजों को यहाँ पर और किसको objective type का question करते हैं ये दोनों के दोनों चीज आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इस book में आपको क्या क्या दिया गया है अगर minor act के तोर पर दिया गया है तो कौन-कौन सा minor act दिया गया है local law की अगर हम बात करते हैं तो कौन-कौन सा local law दिया है तो सबसे पहले हम देखेंगे कि right to information act 2005 का है और यहाँ से आपके examination में question पूछा जाता है इसलिए आप देखेंगे दोस्तों कि यहाँ पर right to information act आपके लिए देखने के लिए मिल रहा है सबसे पहले आप देखें right to information act then next जो act आता है narcotics drug और psychotropic substances वाला act आता है जो कि 1985 का act है और इस act से भी आपके examination में question पूछे जाते हैं इसलिए इस act को भी रखा गया है the schedule caste and schedule tribe prevention atrocities act रखा गया है जो कि यह आपके examination का syllabus है और यहां से भी question आपके examination में पूछे जाते हैं इनके one liner आपको देखने के लिए मिलेंगे फिर साथ साथ आपको इसके MCQ question भी देखने के लिए मिलेंगे साथी साथ आपको arms act 1959 का देखने के लिए मिल रहा है और यह arms act भी आपके लिए बहुत ही जादे साथियों important हो रहा है फिर हम next अगर हम देखेंगे तो protection of human rights act की हम बात करेंगे और protection of human rights act को भी हम यहाँ पे read करने वाले हैं फिर हमारा IT act आया था 2000 में और उस IT act को information technology act को भी हम यहाँ पे deal करेंगे इससे जो भी one liner हमारे बन रहा है इन one liner को भी हम देखेंगे साथी साथ जो इससे related MCQ question बन रहे हैं उस MCQ questions को भी हम deal करेंगे फिर unlawful activities 1967 की हम बात करते हैं तो साथियों यहाँ पे unlawful activities भी हमारे लिए उतना ही important हो जाता है जितना की other law हमारे लिए important हो रहा है सर्विस authority act 1987 की हम बात करते हैं इसमें chapter number 3, 4 and 6 जो है आपके लिए बहुत ही important है जो जो चीजें important है साथियों उसी के accordance में आपको चीजें यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगी irrelevant material आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा ठिक आगे हम चलते हैं आगे और भी देखिए क्या क्या डाला गया है सभी जरूरत की चीजों को हमें यहाँ पर देखेंगे अब local law की हम बात करते हैं तो 36 गर excise act आपको देखने के लिए मिला है जो कि 1915 का act है देखिए यह 36 गर excise act हो गया फिर 36 गर तोनारी production निवास हो गया 36 गर विसेस जन सुरक्षा अभियान हो गया 36 गर हाई code rule and order हो गया तो यह सभी जगहों से question आपके examination में पूछे जाते हैं और यह 3 के 3 act आप देखेंगे साथियों कि यह 2005 में बने हैं अब आप यह भी जान लीजीए तो सत्यों मैं आप से बताना चाहूंगा कि यह जो किताब बनाई जाती है वो सिर्फ और सिर्फ इसी विधी भारती publication के दोरा बनाया जाता है और यही विधी भारती publication आपको किताबे provide कर रहा है अब आप सोचेंगे कि ये किताब हमको कहां से purchase करना है कैसे मिलेगा तो मैं आपको बताऊंगा कि साथ यो आफ Flipkart पे Amazon पे या फिर बिधीभारतीpublication.com से जाके रखे भी आप किताबों को purchase कर सकते हैं अब हम आगे content को इसको देखेंगे कि क्या क्या content इसमें provide किया गया है जो कि आपके examination के लिए बहुत ही जादे important होगा अगर हम किसके भिहाब पे बात करेंगे साथियों तो 36 गड़ ADPO examination के बारे में हम बात करेंगे जैसे कि आप सभी लोगों ने देख लिया कि right to information की बात करते हैं schedule and narcotics drugs की बात करते हैं फिर जो भी यहाँ पे acts आपको provide किये गया है सभी acts के बारे में आप लोगों ने already यहाँ पर देख लिया human rights act को आपने देख लिया food safety and standard act को आपने देख लिया legal service authority acts को देख लिया तो यह act जो आपको provide किया गया है यह किस-किस page number पे आपको provide किया उसके बारे में यह दे रहा है कि हां यह जो चीज़े आपको provide की जा रही है यह इसी page number पे आपको चीज़े देखने के लिए मिलेगा जिससे कि आपको authenticity का पता चल रहा है कि नहीं यह जो चीज़े हमको दी जा रही है वो इसी page number पे हमको देखने के लिए मिलेगा फिर हम आ जो कि Act Number के अगर हम बात करते हैं, तो Act Number 22 आप 2005 का है, मिन्स की आप कहेंगे कि Act Number 22 का मतलब क्या होता है, तो मैं कहूंगा कि 2005 में कोई Act Number 1 बनाओगा, कोई Act Number 2 बनाओगा, कोई Act Number 3 बनाओगा, इसी तरह से बनते-बनते Act Number 22 नमबर का जो Act बना था, वो हमारा Right to Information Act है, जो कि 2005 में बना था, अब आप देखेंगे कि पूरा का पूरा यहाँ पर description दिया है, description of section and contents के बारे में आपको देखने के लिए मिलेगा, कि क्या-क्या description आपको provide किया जा रहा है, किस-किस label का, किस-किस type का आपको contents यहाँ पर provide किया जा रहा है, यह है, जैसे कि मेरा नाम क्या है, मेरा नाम है Right to Information Act 2005, उसकी बात, जब हम section number second के तरफ move out करते हैं, तो हमको definition clauses देखने के लिए मिलता है, और definition clauses में पूरे के पूरे जो act का overview होता है, पूरा का पूरा हमको definition clauses में देखने के लिए मिलता है, जो بھی बाते कही जा रही है, जो भी बाते हमको बताई जा रही है, वो सभी की सभी इसी के accordance में होंगी, किसके accordance में होंगी, तो इसी Right to Information के accordance में होंगी, तो यह चीजों को आप यहा पर chapter number first में देख रहा है, फिर chapter number second आ जाता है, chapter number second को भी आप observe कर रहा है, कि वन लाइनर आपके एग्जामीनेशन के लिए बहुत ही जादे रेलिवेंट होता है अब आप जो भी बुलेट्स पॉइंट यहां पर देख रहे हैं यह बुलेट्स पॉइंट देख रहे हैं यह बुलेट्स पॉइंट देख रहे हैं यह बुलेट्स पॉइंट आपको यह आपको दिख रहा है, यह सभी के सभी अपने आप में क्या है, यह सभी के सभी अपने आप में वन लाइनर हैं, और इसी को हम लोग वन लाइनर कहते हैं, मिन्स की टोटल एक्ट को क्या कर दिया गया, टोटल एक्ट को साट कट में बना दिया गया, जिससे आप चीजों को आसा भी चीजों को यहाँ पे हम आपके सामने रखने का प्रयास करेंगे, ठीक, अब आगे हम चलते चल रहा हैं, आगे अब देखते हैं, इसमें आपको लिए हम MCQ question भी यहाँ पे सो करने वाले हैं, आपने वन लाइनर पूरा देख लिया, अब देखें यहाँ पे objective question bank की हम बात करते हैं, जो की right to information act 2005 से ही related है, और यह सारा का सारा material मैं आपके लिए English language में ले करके आया हूँ, अब objective question bank को देखें, जो की right to information act 2005 से ही है, जैसे first question की अगर हम बात करते हैं, तो RTI act is divided into, सबसे तो पहले आपको पता होना चाहिए कि जो right to information act है हमारा, वो कितने chapters में, कितने number of sections में इसको divide किया गया है, यह सारी जानकारी आपके पास at that time होना चाहिए, जब आप अपने preliminary examination को दे रहे हैं, किसी भी examination में, चाहें वो APO का exam हो, चाहें ADPO का examination हो, किसी भी examination मे as a syllabus के रूप में रखा गया है, और खास करके law के portion में रखा गया है, तो यह चीजे आपको जानना बहुत ही important होता है, और इसलिए इन सभी चीजों को AK करके आपके सामने दिया गया है, साथ में उसका answer भी दिया गया है, अब यहाँ पे जो next act आ रहा है सात्यों, जिस minor में म तो यह भी देख लिजे, इसका पूरा का पूरा content आपको देखने के लिए मिल ला है, chapter number first की अगर हम बात करते हैं, जिसमें preliminary की बात करता है, short title, extent and commencement की बात करता है, और section number second की हम बात करते हैं, दोस्तों तो उसमें definition clauses के बारे में बात कर रहा है, इसी तरह से हर act, act के लिए मिल रही होंगे, और जो यह bullet point आपको यहां पर देखने के लिए, यह bullet point हो गया, जी हाँ सातियों, यही bullet point आपका one liner है, और इसी को हम लोग one liner करते हैं, जितना concise form में हो सकता है, जितना छोटा हो सकता है, जितना summary format में हो सकता है, उतना करने का कोशिस किया जाता है, औ आपके होते हैं, वो भी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है, जैसे question number 23 की हम बात करते हैं, साथी साथी यहाँ पर question number 24 की हम बात कर रहे हैं, तो ये सभी के सभी आपके multiple choice question के अंतरगक कवर किये जाते हैं, अब आप देखिए नार्कोटिक्स, drugs की हम बात कर रहे हैं और narcotic drugs भी आपके लिए बहुत ही जादे important हो जाता है अब इसमें chapter number अगर हम first में देखते हैं साती हों तो हमको chapter number first में preliminary देखने के लिए मिल रहा है और preliminary में यहाँ पे हमको total 3 sections देखने के लिए मिल रहा है कौन कौन सा section तो सबसे पहले sorted and commencement की बात करते हैं next में हम definition clauses की बात करते हैं और जो हमारा section number 3 है power to add और omit from list of the side road tips substances की बाते हाँ पे कर रहा है तो यह सभी चीजे आपके सामने हैं और सभी चीजों के बारे में आपसे question पूछा जाता है तो इसी तरह से यह चीजों को आप यहां पर observe करते हुए चलिए फिर आप कहेंगे कि इसका one liner मैं आपके सामने show करूँगा तो फिर one liner भी मैं आपके सामने ले करके आ रहा हूँ यह पूरा chapter का glance है index है जो कि आपके सामने एक एक करके show कर रहा हूँ जैसे जो भी चीज़े आपको यहां पर देख रही है इस bullet format में जी हाँ सातियो इसी bullet form के माध्यम से मैं आपके सामने क्या कर रहा हूँ चीजों को present कर रहा हूँ और इसी को हम लोग one liner करते हैं तो in totality अगर हम आप लोगों से बताना चाहेंगे तो इस किताब में जीतना material आपको index पर यहां पर show किया गया है जीतना इसके cover page पर show किया गया है वो सारा का सारा material आपको इस किताब के अंतरगत देखने के लिए मिलेगा साथी साथ अगर हम MCQ की बात करते हैं multiple choice questions की बात करते हैं तो multiple choice questions भी आपके सामने यहां पर देखने के लिए मिल रहा है हर एक type का multiple choice question आपको यहां पर देखने के लिए मिलेगा जो कि आपके upcoming examination के लिए साथी हो बहुत ही जादे important होने वाला है ठिक आगे हम चलेंगे फिर next act को देखेंगे कि कौन-कौन सा act है इसी तरह से पूरे किताब को बनाया गया अब यहां पर आप देख रहा है arms act 1959 की हम बात कर रहा है इसमें भी आप chapter number first को देखिए और उसके बाद से chapter number second को देखिए जो जो चीजे possible जो चीजे हो सकती है उन सभी possible चीजों को यहां पर रखने का काम किया गया है एक एक करके साथी में one liner भी आपके लिए यहां पर बनाया गया है पूरा का पूरा आप one liner पढ़िए one liner को पढ़ने के बाद आप अपने mcq questions को solve करिए और mcq questions के बाद आपको पता चल जाएगा कि हो आप कहां पर थें और अब किस label पे अब आप grow कर गया है इस किताब को पढ़ने के बाद या फिर इन सभी materials को आप तयार करने के बाद आपको एक जगा कभी भी इस type के material देखने के लिए नहीं मिलेंगे लेकिन यह हमारा publication है विदी भारती material आपको देखने के लिए मिलेगा अब आप आगे चलते चलिए इसी तरह से पूरे किताब को डिजाइन किया गया पूरे किताब को बनाया गया कोई ऐसा चीज नहीं है जिसको की छोड़ने का काम किया गया जी हाँ साथियो बिल्कुल किसी भी चीज को छोड़ा नहीं गया है इस किताब की यही खासियत है अब यहाँ पर IT Act की बात कर लेते हैं Information Technology Act की भी बात कर लेते हैं इसको भी रखा गया है जो जो चीज कमिट किया गया है किताब की cover page पे वो सारी चीजे आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगी और हमारा भी यही उद्देश से है कि साथियो जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके उस ज्यादे से ज्यादे material को आपके लिए share किया जाए अब आप यहाँ पर देखेंगे इस किताब की खुबसूरती क्या है जो जहां से important होगा chapter wise दे दिया है क्या दिया है chapter 1, 2, 3, 4, 9, 11, 9, 13 दे दिया है और इस chapter से चीजे आपको देखने के लिए मिलेंगी जादे amount में यहाँ से question बनता है इसलिए इस चीज को यहाँ पर रखा गया है तो जितने भी हमारे English के दोस्त हैं जिनको लग रहा था कि नहीं इस टाइब की किताबे हमारे पास 36 गड़ असिस्टेंट का आना चाहिए था तो उनके लिए यहाँ पर किताबे provide की जा रही है साथियो यह था आज का total informative वीडियो यह मैंने आपके लिए बनाया मैं आपको share भी कर रहा हूँ और साथियो अब आप लोगों से भी उम्मीद करूँगा कि आप लोग भी अपने friend circle में इसको जरूर share करिएगा और जितना हो सके उतना आप इसको share करने का काम करिएगा इसके बाद भी अगर आप लोग का कोई comment आता है तो साथियो हमारा comment section open होता है आप comment section में comment भी कर सकते हैं फिर मिलेंगे एक next वीडियो में एक next update के साथ तब तक कहे लिए धन्यवाद